नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Deepak Tripathi और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel HM coaching classes में। दोस्तों, उत्तर प्रदेश दरोगा एसआई की परीक्षा लगातार चल रही है, कंटिन्यू चल रही है। 2 दिन के पेपर के एनालिसिस के बाद मैं यहां पर एक्सपेक्टेड कट ऑफ दरोगा की डिस्कस करने वाला हूं कि कैसे तुलना करने वाला हूं। पहली चीज, प्रीवियस ईयर कट ऑफ से लेटेस्ट कट ऑफ की तुलना करने वाला हूं। क्या-क्या फैक्टर रहेंगे जो आपको ध्यान में रखना है कट ऑफ से रिलेटेड, कट ऑफ कितनी जा सकती है, सेफ स्कोर क्या हो सकता है, कितने क्वेश्चन आपको मिनिमम अटेम्प्ट करने चाहिए और क्या आपको पूरे के पूरे अटेम्प्ट करने चाहिए या नहीं करने चाहिए, तो इन सब बातों का यहाँ पर डिस्कस करेंगे। अगर आप भी UPSI का परीक्षा देने वाले हैं या फिर परीक्षा दे चुके हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत जरूरी है कि आप इसे देखें और इन सारे फैक्टर्स को समझें, जिससे आपको भी पता चलेगा कि आप सेफ जोन में हैं या नहीं है। यहां पर अगर कुल पदों की बात करें तो इस बार जो उत्तर प्रदेश एसआई भर्ती परीक्षा हो रही है इसमें कितने पद थे? 9534 पद इस वाले परीक्षा में जो वैकेंसी निकली है इसमें थे। और सब इंस्पेक्टर यानी एसआई की अगर बात करें तो यहाँ पर 9027 पद थे, प्लाटून कमांडर में चार सौ चौरासी, फायर ऑफिसर में 23 पद थे। हम लोग यहाँ पर जिस कट ऑफ की बात करेंगे वो कट ऑफ UPSI की रहेगी, यानी उत्तर प्रदेश सब इंस्पेक्टर की, जिसमें 9027 पदों के लिए जगह है। अगर प्रीवियस ईयर कट ऑफ की बात की जाए तो पोस्ट कितनी थी? तीन हजार छह सौ अट्ठानवे पोस्ट थी जो 2017 में पेपर हुआ था। और यहाँ पर जनरल मैन जो मेल होते हैं, मेल की जनरल जो कट ऑफ गई थी वो गई थी दो सौ बावन दशमलव चार छह, दो सौ बावन दशमलव चार छह गई थी। ओबीसी की दो सौ तीस दशमलव पाँच एक, एससी की दो सौ सत्ताईस दशमलव जीरो तीन और फीमेल की दो सौ चौबीस दशमलव चार दो। इस तरह से कट ऑफ पिछली बार देखने को मिली है। लेकिन डिफरेंस क्या है पिछली बार और इस बार में, सबसे पहले इस पर बात करते हैं। सभी विषयों में 50% लाना अनिवार्य है। जो पिछली वाली वैकेंसी थी 2017 में जो पेपर हुआ था, इसमें 50% नंबर हर सेक्शन में, विषयवार जो चार सेक्शन थे, चार के चारों में 50% लाना अनिवार्य था, प्लस पूरे के पूरे पेपर में फिर तो 50% होंगे ही।
तो यहाँ पर 50% अनिवार्य था, जबकि यह जो परीक्षा हो रही है, जो परीक्षा चल रही है, इसके नोटिफिकेशन में साफ-साफ क्या लिखा हुआ है कि सभी विषय में 35%, यानी जो सेक्शनल पास मार्किंग है वह है 35%। 35% प्रत्येक सेक्शन में लाना अनिवार्य है और पूरे में टोटल में मिलाकर के 50% लाना अनिवार्य है। तो 50% तो आपको लाने ही है, जैसे यहाँ पर था 50% लाने हैं, लेकिन यहाँ पर उन बच्चों के लिए थोड़ी सी राहत हो जाएगी जिनका कोई एक सेक्शन केवल कमजोर है, बाकी बहुत ही अच्छे हैं। अगर वो एक सेक्शन में 35 प्लस स्कोर कर ले जाते हैं, बाकी में ज्यादा अच्छा स्कोर बना लेते हैं, तो उनके भी सिलेक्शन की यहाँ पर चांस है। जबकि यहाँ पर क्या था कि 50% से अगर एक में भी कम आया तो आप सिलेक्शन से वंचित रह जाएंगे। तो सबसे पहला फैक्टर तो यही है, जो कि यहाँ पर बहुत बड़ा अंतर, अ, क्रिएट करेगा। यहाँ पर जो, अ, एक अंतर क्रिएट होगा वो क्या होगा कि यहाँ पर कट ऑफ इससे ज्यादा जाने की भी संभावना है, क्योंकि यहाँ पर क्या था कि अगर किसी का सब कुछ एवरेज है तो उसने 50% प्लस ले लिया, अ, मार्क आ गए और उसके सिलेक्शन की संभावना बढ़ गई। लेकिन अगर कोई बच्चा ऐसा है जिसके दो सेक्शन बहुत ही अच्छे हैं, जिनमें वो 35 प्लस 35 प्लस स्कोर कर सकता है, कुछ उसका एक दो सेक, एक सेक्शन अच्छा है लेकिन बहुत अच्छा नहीं है, और कोई एक सेक्शन उसका गड़बड़ हो जाए, तो वो यहाँ पर क्वालिफाई नहीं हुआ था, जो कि यहाँ पर उसके क्वालिफाई होने की संभावना है। और यहाँ पर हो सकता है कि उसके, अ, 50% से काफी ज्यादा हो जाए, है ना, मतलब उसके 70% तक के आने के भी चांस यहाँ से बन जाएंगे। तो इस तरह से यहाँ पर थोड़ी सी कट ऑफ इस जो ये वाला तरीका है इससे बढ़ने के चांसेस है, क्योंकि यहाँ पर 50% अनिवार्य था, यहाँ पर 35% अनिवार्य है। दूसरी चीज, अगर दूसरा फैक्टर यहाँ पर देखें तो सबसे बड़ा ये वैकेंसी वाला फैक्टर हो जाएगा कि 3658 पहले थी, 9534 इस बार पद यहाँ पर टोटल है। टोटल इसमें भी थे, इसमें भी प्लाटून कमांडर और फायर ऑफिसर के अलग-अलग पद थे, यहाँ पर भी अलग-अलग है, लेकिन टोटल की अगर बात करें तो 9534 पद हैं। यहाँ पर वैकेंसी ज्यादा है, अगर वैकेंसी ज्यादा है तो थोड़ी सी कट ऑफ कम होने की संभावना है। ये फैक्टर आपका कट ऑफ बढ़ा रहा था, लेकिन वैकेंसी से कट ऑफ थोड़ी सी कम होने की संभावना है, ठीक है, क्योंकि जब ज्यादा वैकेंसी रहेंगी तो ज्यादा बच्चे लिए जाएंगे और जितनी वैकेंसी ज्यादा है केवल इतने बच्चे नहीं क्वालिफाई किए जाएंगे, इसके जितने गुना, 15 गुना या 20 गुना जो भी आयोग को लेना होगा एक्स्ट्रा, जैसे 20 गुना लेना है तो जितने यहाँ पर बच्चे ज्यादा हैं उसके 20 गुना ज्यादा बच्चों को physical के लिए सिलेक्ट किया जाएगा, ठीक है। जो तीसरा फैक्टर यहाँ पर आता है वो आता है level.
एग्जाम का level क्या है। तो अगर level की बात करें तो ऐसा नहीं है कि केवल इस बार जो परीक्षा हो रही है, क्योंकि दो दिनों के आपने भी देखे कि कैसे पेपर आ रहे हैं, क्या लग रहा है, और मैंने भी एनालिसिस किया कि किस तरीके का पेपर आ रहा है। तो level अगर देखा जाए तो ऐसा नहीं है कि केवल इस बार ही इतने मतलब इतने कम level के या फिर इतने अच्छे जिनको बोला जाए कि ज्यादा स्कोर करने वाले पेपर बन रहे हैं, ऐसा नहीं। अगर आप प्रीवियस ईयर सेट भी उठाएं जो कि आपके पास होंगे ऑलरेडी, अगर आप प्रीवियस ईयर सेट भी उठाते हैं तो उनमें कई सारे सेट आपको ऐसे भी मिल जाएंगे जिनमें बहुत ही हाई level के प्रश्न नहीं है, उनमें भी कुछ ऐसे सेट हैं जहां पर level बहुत कम है या फिर एवरेज आप मान सकते हैं। तो यहाँ पर भी जो UPSI का level है ये भी कोई बहुत ज़्यादा लो नहीं है, यहाँ पर भी एवरेज पेपर आया है और आगे इसके हाई होने की संभावना ज़्यादा है। अगले फेज में हो सकता है कि पेपर का पूरा का पूरा रूप ही बदल जाए और पेपर थोड़ा सा यहाँ से टफ हो सकता है। थर्ड फेज में और भी ज़्यादा टफ होने की पूरी संभावना है। तो level को अगर देखें तो level कोई बहुत ज़्यादा यहाँ पर मैटर नहीं करता है। अगर level की बात करें तो level पहले भी इसी तरह का था, इस बार भी इसी तरह का level आ रहा है। बस शुरुआत के कुछ पेपर सरल होने से आप पूरी परीक्षा का level निर्धारित नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर शुरुआत में अभी यहाँ पर देखिए कितना गया था, दो सौ बावन दशमलव चार छह जनरल की merit गई थी, कट ऑफ गई थी। यहाँ पर जो कट ऑफ जाएगी जनरल की, इससे हो सकता है कि थोड़ी बहुत ज्यादा चली जाए, हो सकता है। अभी कट ऑफ की बात करेंगे कि क्या फैक्टर हो सकते हैं, हो सकता है थोड़ी बहुत ज्यादा चली जाए, लेकिन क्या बहुत ज्यादा चली जाएगी ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और यहाँ पर तीसरा फैक्टर क्या है, तीसरा फैक्टर यह है कि यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन भी है, जो कि UPSI नॉर्मलाइज्ड मार्क करके आपको बताएगा, उसके हिसाब से कट ऑफ बनाएगा। तो जब नॉर्मलाइजेशन भी होना है तो इसमें पेपर के level की कोई बात ही नहीं है कि पेपर का level टफ है या हाई है या लो है, क्योंकि अभी अगर पेपर लो है, आगे चल के पेपर टफ हुआ तो सारे मार्क नॉर्मलाइज्ड किए जाएंगे, उसी आधार पर कुछ ना कुछ कट ऑफ बनाई जाएगी। तो जब कट ऑफ बनाई जाएगी तो कट ऑफ क्या जा सकती है? अगर अभी की मैं बात करूं, अभी जो पेपर हुए हैं इसमें बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि 140 अटेम्प्ट हैं, 135 अटेम्प्ट हैं, लेकिन ज्यादा लोग जब इस तरह की बातें करें तो समझ लीजिए कि कुछ ना कुछ गड़बड़ जरूर है। 135 अटेम्प्ट करने वाला हो सकता है कि 90 ही सही कर पाया हो 135 में, कुछ उसके तुक्के में भी सही हो गए हों, 8-10 क्वेश्चन उसके तुक्के में सही हो जाएंगे, तो टोटल वो कितना पहुंच पाएगा, 100 पहुंच पाएगा। यहां पर जो कट ऑफ, अगर आप अच्छा स्कोर कर रहे हैं, अगर आपको पता है, जिनको बोला जाता है गुड अटेम्प्ट, आपको पता है कि आपने 110 प्रश्न बिल्कुल सही सही किए हैं, उसके बाद आपने तुक्का लगा दिया, बाकी जो 50 क्वेश्चन बचे उसमें आपने तुक्का लगा दिया, तो वहां से अगर आपके 8 प्रश्न भी सही हो जाएं, 10 प्रश्न भी सही हो जाएं, तो आपके कितने हो जाएंगे, 120 हो जाएंगे। अगर आपने 100 प्रश्न बिल्कुल सही किया, बिल्कुल सटीक, ये 120 वाला तो बिल्कुल ही सेफ जोन में है, इसमें तो कोई कहने की बात ही नहीं है कि इसका सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, ये तो 100% है कि हो जाएगा। 120 नंबर या 120 क्वेश्चन, यहां पर अगर जिसने 120 प्रश्न किए उसका मतलब क्या है कि 300 नंबर उसके आ जाएंगे और उसका सिलेक्शन पक्का है यहां पर, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन होगा और नॉर्मलाइजेशन में नंबर को इक्वल किया जाएगा, ठीक है। जिसके 100 मार्क बिल्कुल सही सही, 100 प्रश्न उसने सही सही किए, तुक्के में भी 10 सही कर लिए, तो कितने नंबर बन जाएंगे, 110 नंबर यहां पर बन जाएंगे आपके। अगर 60 प्रश्न में तुक्का लगाया, उसमें से 10 प्रश्न भी सही हो गए, ठीक है। वैसे अगर मैथमेटिक्स की बात की जाए तो प्रोबेबिलिटी 40 प्रश्न में जो 40 क्वेश्चन थे उनमें 10 सही होने की संभावना है, लेकिन फिर भी मैं ये मान रहा हूं कि अगर 60 प्रश्न आपने दिए, वैसे तो 60 में 15 सही होने की संभावना है क्योंकि यहाँ पर ऑप्शन कितने हैं, 4 है, लेकिन फिर भी मैं 10 मान लेता हूं कि अगर 10 भी आपके सही हो जाएं तो 110 प्रश्न बिल्कुल सही सही कर पाएंगे। 2.5 नंबर का एक प्रश्न होता है तो 2.5 नंबर 110 से जब गुणा कराया जाएगा तो कितना आएगा, 275 नंबर। अब देखिए यहां पर कितना ज्यादा डिफरेंस क्रिएट हो रहा है कि जनरल मेल की merit कट ऑफ जो गई थी वो गई थी दो सौ बावन दशमलव चार छह, और यहां पर अगर आप 110 प्रश्न भी सही सही कर आते हैं तो आपके 275 नंबर हो जाएंगे। यहां से आप काफी ज्यादा आगे निकल जाएंगे, लगभग 23-24 नंबर आप यहां से आगे बढ़ जाएंगे। तो बस इससे ज्यादा डिफरेंस यहां पर नहीं होने वाला है। यानी मैं ये कह सकता हूं कि 110 प्रश्न सही करने वाला कोई भी बच्चा जो जनरल कैटेगरी में आता है उसको physical देने का पूरा मौका मिलेगा। और एक बात और है कि अगर कोई बंदा बहुत ही ज्यादा टॉपर है, बहुत अच्छा है पढ़ने में, तो हो सकता है कि उसका physical सही ना हो, हो सकता है कि वो physical दौड़ ही ना पाए वहां पे। आपने भी कई अपने आस पड़ोस में देखा होगा कि बहुत अच्छी तैयारी रहती है लेकिन वो दौड़ने में माहिर नहीं होते हैं, दौड़ नहीं पाते हैं, physical नहीं हो पाता। तो इस तरीके से बहुत ज्यादा हाई कट ऑफ वाले या बहुत ज्यादा नंबर वाले बहुत ही कम लोग होते हैं और उनमें भी पता नहीं वो सिलेक्ट हो पाए या ना हो पाए physical में। तो मेंस कट ऑफ भी बहुत ज्यादा जाने की बात नहीं है यहाँ पर।
अगर कोई जनरल जनरल कैटेगरी का मेल यहाँ पर 110 प्रश्न कर लेता है तो उसके चांसेस हैं यहाँ पर दिख रहे हैं। अगर आपने 100 बिल्कुल सही सही किया, उसके बाद तुक्का लगा दिया, तो समझ लीजिए कि आपके चांस हैं कि आपको physical देने को मिलेगा। 110 प्रश्न आपके सही होने चाहिए बस। अगर यहाँ पर फीमेल की बात करी जाए तो फीमेल बस आप मान लीजिए कि इससे 10 नंबर अगर वो कम करे, अगर उसने 100 प्रश्न भी सही कर दिए, 90 ऐसे किए, 10 तुक्के में सही हो गए, 100 प्रश्न भी हो गए, तो उसके कितने हो जाएंगे? अगर 100 प्रश्न भी हो जाएं तो 250 नंबर उसके आ जाएंगे। यहां से वो काफी ज्यादा आगे निकल जाएगी, लगभग 26, लगभग 26 नंबर। तो बस 250 से ज्यादा जाने की यहाँ पे संभावना नहीं है फीमेल की भी। जनरल कैटेगरी का मेल जो होगा उसकी 110 और फीमेल की 100। यहां पर आप समझ लीजिए ये जो नॉर्मलाइजेशन यहां पर होना है, मैं ये जो कट ऑफ बता रहा हूं ये 2 दिन के पेपर के बाद जो 2 दिन का पेपर का एनालिसिस है उनमें जिसके इतने इतने नंबर आए हैं उनके लिए बता रहा हूं। अगर, अगर जो पेपर आगे जाके कठिन हुआ तो वहां पे कट ऑफ इससे भी, यानी उन पेपर्स के लिए कट ऑफ इससे भी कम हो सकती है, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन में उनको फायदा मिलेगा, नॉर्मलाइजेशन में उनके नॉर्मलाइजेशन में भी नंबर बढ़ेंगे अगर उनका पेपर कठिन होता है तो। और मान लीजिए इसमें एक भी नंबर नहीं बढ़ता है नॉर्मलाइजेशन में, तब जाके मैं बता रहा हूं कि इतनी एक्सपेक्टेड इसकी कट ऑफ है जो अभी पेपर दे करके आए हैं। अगर उनके 110 या 100 यहाँ पे सही हो रहे हैं तो उनको चांस मिलेगा। और ओबीसी में अगर देखा जाए तो 105 नंबर वालों, 105 नंबर अगर आपके हैं ओबीसी से, तो नंबर का मतलब यहाँ पे क्वेश्चन से है, नंबर यहाँ पर दो सौ, अ, ढाई सौ के समथिंग होंगे, ढाई सौ से ज्यादा, लगभग एक सौ बासठ, एक सौ पैंसठ, तो दो सौ पैंसठ, दो सौ बासठ, अगर दो सौ बासठ या दो सौ पैंसठ नंबर के बीच में आप हैं तो ओबीसी में, अ, आपके चांसेस हैं। एससी कैटेगरी में अगर देखा जाए, एससी कैटेगरी में यहां पर देखिए कितनी गई थी, दो सौ सत्ताईस दशमलव जीरो तीन यहां पर एससी कैटेगरी में merit गई थी। तो यहां पर ज्यादा से ज्यादा कितना बढ़ेगा, ज्यादा से ज्यादा 50 नंबर बढ़ सकता है, यानी 250। अगर फीमेल के बराबर भी एससी चला जाए तो कोई यहां पर, अ, बहुत बड़ी बात नहीं है। 100 नंबर, 100 प्रश्न अगर एससी कैटेगरी के बच्चे ने किए हैं तो यहां पर पूरी संभावना है। 80 से कम तो यहाँ पर सिलेक्शन कोई हो ही नहीं सकता है। तो 80 से 20 प्रश्न जिसने ज्यादा किए होंगे, क्योंकि 80 50% का क्राइटेरिया है, 50% से कम अगर आपने किए तो कोई भी सिलेक्शन के आपके चांसेस यहाँ पर नहीं है, क्योंकि 35% सेक्शनल में, 50% पूरे में। और ews की बात करी जाए, सबसे मजे-, मजेदार चीज तो ये है कि ews का फर्स्ट चांस है जिसे upsi, इस बार देने को मिला है ews को। तो UPSI में ews लगभग लगभग ओबीसी के बराबर ही जाएगा, है ना। हो सकता है कि इससे थोड़ा बहुत और कम ही चला जाए, लेकिन ओबीसी से ज्यादा ews चला जाए ऐसा मुझे यहाँ पर नहीं लगता। और मैं आपको ये भी बता दूं कि ये जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है ये मेरा एक अनुमान है, ये कोई मैं ये नहीं बता रहा हूं कि बस इतनी ही जाएगी। हो सकता है कुछ फैक्टर अभी मुझसे मिस हो रहे हों, उनके लिए भी थोड़ा सा यहाँ पर और डिटेल में एनालिसिस करना पड़ेगा। कुछ फैक्टर हो सकते हैं कि मिस हो रहे हों, है ना, तो उन फैक्टर्स को भी जब मैं एक बार और फिर से इसको थोड़े से पेपर और हो जाएं उनका एनालिसिस करेंगे, फिर यहाँ पर फाइनल जो कट ऑफ जाने की पूरी पूरी संभावना है वो यहाँ पर आपको बताएंगे। लेकिन अभी ये जो दो पेपर हुए उनके एनालिसिस के हिसाब से बिहाफ पर मैं ये कट ऑफ आपको बता रहा हूँ। ews वाले भी लगभग 105 प्रश्न अगर सही कर लेते हैं तो इनकी भी नंबर दो सौ बासठ, दो सौ पैंसठ के बीच में रहने की पूरी संभावना है ews वालों की। यहां से दो चार प्रश्न ऊपर नीचे हो सकता है। इन जो दो पेपर हुए, दो दिन जो छह पेपर हुए हैं, छह शिफ्ट हुई है, उनके बिहाफ पर मैं ये बोल रहा हूं और मुझे ऐसा लगता है। अब इसमें आप कमेंट करके अपनी राय बता सकते हैं कि अगर इसके आसपास नहीं जा रही है कट ऑफ तो आपका क्या सोचना है, कौन सा फैक्टर ऐसा है जो मुझसे यहाँ पर मिस हुआ है। आप अगर हमें थोड़ी बहुत बताएंगे, अपनी राय भी देंगे तो चलेगा, यहाँ पर मैं उसे देखूंगा, उसे एनालिसिस करूंगा, फिर मैं आपके लिए एक फाइनल वीडियो कट ऑफ को लेकर के बनाऊंगा। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि मैं यूपी लेखपाल के लिए मैथमेटिक्स की क्लासें ले रहा हूं लगातार, जो कि आप सभी के लिए बिल्कुल ही फ्री है। आप उनसे पढ़ सकते हैं। आप जाकर के मेरे चैनल की प्लेलिस्ट यूपी लेखपाल 2021 टारगेट 25 में 25 देख सकते हैं और वहां से मैथमेटिक्स सीख सकते हैं। मैं आपको इसी तरह फिर मिलूंगा, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।